Rahul gandhi ने एक बार फिर बीजेपी और पीएम Modi को बुरी तरह से फंसा दिया है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव की तारीखों के साथ ही राहुल ने बड़ा सियासी दांव चला है, जिससे बीजेपी दबाव में आ गई है। कांग्रेस सांसद की इस रणनीति से पार्टी को इन चुनावों और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों में बड़ा फायदा हो सकता है।
दिल्ली कांग्रेस मुख्यालय में आज कांग्रेस कार्य समिति यानी CWC की बैठक हुई। बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge, पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, Rahul gandhi, प्रियंका गांधी, सीएम अशोक गहलोत, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और कर्नाटक सीएम सिद्धारमैया समेत हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू शामिल हुए। बैठक को लेकर आज कांग्रेस ने मीडिया से भी बात की। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में Rahul gandhi ने जाति आधारित गणना को लागू करने को लेकर बीजेपी पर दबाव बनाने की बात कही। उन्होंने कहा,
कि हम बीजेपी को बीजेपी पर दबाव डालेंगे और उनसे करवाएंगे। अगर उन्होंने नहीं किया तो फिर उन्हें परे हो जाना चाहिए, क्योंकि देश कास्ट सेंसस चाहता है। अब जहां तक इंडिया अलायंस की बात है, मैं जानता हूं कि काफी पार्टी इंडिया अलायंस में इस निर्णय का समर्थन करेंगी। एक दो पार्टी हो सकती हैं जो जिनकी राय थोड़ी अलग हो, हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हम कोई फैशिस्ट सिस्टम नहीं है, आ, मगर ज्यादा से ज्यादा पार्टियां इस डिसीजन को पूरी तरीके से।
CWC की बैठक में लिए गए फैसले के मुताबिक कांग्रेस ने साफ कर दिया है कि वो कांग्रेस शासित राज्यों में जातिगत जनगणना जरूर कराएगी। साथ ही Rahul gandhi ने कहा है कि वो इसे पूरे देश में कराएंगे, जिससे समाज के सभी वर्गों का विकास हो सके। Rahul gandhi ने कहा कि हमारे चार में से तीन मुख्यमंत्री अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी से आते हैं। वहीं बीजेपी के दस में से सिर्फ एक ही सीएम ओबीसी समाज से हैं। उन्होंने दावा किया है कि पीएम Modi ओबीसी के लिए काम नहीं करते, बल्कि ध्यान भटकाने की कोशिश करते हैं। इसके साथ ही Rahul gandhi ने कहा, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार फिर से आ रही है, मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार जा रही है और तेलंगाना में भी कांग्रेस की सरकार आ रही है, जबकि केसीआर जा रहे हैं। राहुल के इन तेवरों से साफ है कि इस बार के चुनाव बीजेपी के लिए आसान नहीं होने वाले हैं। उन्हें एक मजबूत कांग्रेस का सामना करना पड़ेगा। dblive ki report.